सो गाइस स्वागत है आपका Watchy News के एक और ब्रांड न्यू एपिसोड में। तो इस बार काफ़ी सारी बड़ी न्यूज़ निकल कर आई हैं जिन्हें हम वीडियो में कवर करेंगे। सो वीडियो को पूरा देखें और कोई भी हॉलीवुड या बॉलीवुड मूवी को देखने के लिए या डाउनलोड करने के लिए ज्वाइन करें हमारे telegram channel को। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। बाकी लेट्स गेट स्टार्टेड. तो भाई लोगों, सबसे पहले बात करी जाए मार्वल की, तो ऑफिशियली सुनने में आया है कि लोकी सीजन टू की शूटिंग स्टार्ट हो गई है। अब लोगों को बहुत ही बेसब्री से इंतजार भी था कि भाई लोकी का सीजन टू कब आएगा, क्योंकि जैसे मार्वल वालों ने उसे क्लिफ हैंगर पर लटकाया था, मुझे भी बहुत गुस्सा आया था। तो भाई लोगों देखो, शूटिंग अब स्टार्ट हो गई है, जहाँ इतना सब्र किया है थोड़ा और कर लो। अभी कंफर्म तो नहीं है, लेकिन हाँ सीजन टू हमें दो हज़ार तेईस की स्टार्टिंग में या मिड में देखने मिल सकता है। वहीं दूसरी side Thor love and thunder के कुछ करेक्टर पोस्टर रिलीज हुए हैं, जो आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे होंगे, जो नेक्स्ट मंथ सेवन जुलाई को रिलीज होने वाली है सारी लैंग्वेजेस में। और वहीं टाइका वाइटीटी ने गोर को लेकर ये कहा है कि गोर एमसीयू का अब तक का सबसे मोस्ट सिंपैथेटिक विलन है और उसके जितने स्क्रीन टेस्ट किए गए हैं उतने अब तक पूरे मार्वल में किसी भी विलन के नहीं किए गए हैं। तो भाई अब तो मैं थोर से ज़्यादा गोर को देखने में एक्साइटेड हूँ, क्योंकि भाई जब इतनी मेहनत मार्वल ने गोर को लेकर करी है, कुछ तो बैडएस होगा ही। और वहीं इस मूवी को पीजी थर्टीन की रेटिंग मिली है इसकी पार्शियल न्यूडिटी के लिए, और ये मार्वल का पहला ऐसा प्रोजेक्ट है जिसे पीजी थर्टीन की रेटिंग मिली है। हाँ वैसे भी न्यूडिटी के मामले में अब मार्वल भी कोई कम थोड़ी है। पहले यार अच्छा खासा मूवी हुआ करती थी मार्वल की, अब अपनी पूरी फैमिली के साथ बैठकर देख लो, लेकिन जब से इटर्नल आई पूरा सीन ही चेंज कर दिया। उसमें गैस एक्स, इसमें थोर को नंगा, अब आगे पता नहीं और क्या क्या हमें देखने मिलेगा। खैर अब बात करते हैं मल्टीवर्स ऑफ मैडनेस की। इसमें एलिजाबेथ ऑस्लेन ने एक इंटरव्यू में ये रिवील किया कि जो इल्यूमिनाटी का एक छोटा सा कैमियो था वो उसके किसी भी एक्टर से नहीं मिली। फिर तो ये देखकर मुंह से यही निकला होगा।
Surprise, motherfucker.
आगे बढ़ते हैं, स्पाइडरमैन अक्रॉस द स्पाइडरवर्स के विलन स्पोर्ट का फर्स्ट लुक सामने आया है, जो कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। इसमें भी हमें बहुत सारे स्पाइडरमैन का क्रॉसओवर देखने मिलेगा, सेम इसके first part Spiderman into the Spider-Verse की तरह, जो कि वाकई बहुत अमेजिंग था। मार्वल की आयरन हार्ट की भी फिल्मिंग स्टार्ट हो गई है, जो कि प्रोबेबली हमें नेक्स्ट ईयर देखने मिल सकती है। अगर डीसी की बात करें तो एक बड़ी न्यूज़ निकल कर आई है Joker 2 से, जहां रिसोर्सेज से पता चला है कि Joker 2 में हार्ली क्विन के रोल के लिए लेडी गागा से बात चल रही है। अब मेरी समझ में ये नहीं आता कि भाई जब डीसी वाले क्या पगला गए हैं, मतलब क्या ज़रूरत है तुम्हें यार। भाई जब ऑलरेडी तुम्हारे पास एक बेस्ट एक्ट्रेस है मार्गेट रूबी, जिसने अपनी एक्टिंग से पब्लिक को बिल्कुल भी निराश नहीं किया। आप सुसाइड स्क्वाड देख लो, बर्ड्स ऑफ प्रे देख लो, कहीं भी आपको कोई कमी दिखी नहीं ना। तो मैं तो बस यही कहूँगा कि Margot Robbie is the perfect actress for the Harley Quinn. वैसे डीसी का ये चुतियापा कुछ नया नहीं है, वो अपने करेक्टर के साथ ऐसा करता रहता है, अब चाहे वो बैटमैन हो, सुपरमैन हो, जोकर हो या हार्ली क्विन। वहीं जेम्स वान की Aquaman the lost kingdom थोड़ी सी और डिले हो गई है, जो कि अब 2023 के लास्ट क्वार्टर में रिलीज होगी। मूवी को डिले करने के मामले में भी डीसी इस रेस में सबसे आगे है।
आपको याद होगा द सुसाइड स्क्वाड पूरी छह बार डिले हुई थी अपनी ऑफिशियल रिलीज से। अब बात करें H B O Max original the last of us की, जो action adventure horror science fiction series है, जिसको अब रिलीज किया जाना है 2023 की स्टार्टिंग यानी जनवरी में। और इस सीरीज की एंड होगी मार्च में। इसका मतलब हमें वीकली एक एक एपिसोड देखने मिलेगा। और अगर बात करी जाए इसके बजट की तो स्टूडियो ने बताया है कि सिंगल एपिसोड में टोटल 10 मिलियन का बजट आया है, मतलब 10 एपिसोड में 100 मिलियन बजट। हाँ भाई, पैसा तो काफ़ी लगाया है, लेकिन देखते हैं इतना पैसा लगाने के बाद पब्लिक को वो मिलता है जो उसे पसंद है या नहीं, क्योंकि ऐसा ना हो कि 100 मिलियन खर्च करने के बाद भी आप पब्लिक को सिर्फ टट्टी ही दे रहे हो।
क्या बढ़िया था गुरु।
किट हैरिंगटन वही जिन्होंने जॉन स्नो का रोल किया था game of thrones में, न्यूज़ आई है कि वो अपनी इस रोल को वापसी करेंगे game of thrones की सीक्वल सीरीज में, जो जल्दी एच बी ओ मैक्स पर रिलीज होगी। वैसे तो अभी ये सीरीज अंडर डेवलपमेंट है, मगर जल्दी हमें देखने मिल सकती है। वहीं टॉम हार्डी ने कंफर्म किया है कि वेनम थ्री की स्क्रिप्ट कंफर्म हो चुकी है और जल्दी इसकी फिल्मिंग भी स्टार्ट हो जाएगी। वो बात तो ठीक है, लेकिन मैं एक बात पूछना चाहूंगा कि भाई इस बार कुछ अच्छा लिख कर लाए हो या नहीं? वेनम टू की तरह लोड़ा लसन तो नहीं है, क्योंकि अब की बार जब उल्टी करेंगे ना तो सीधे आपके मुंह पर ही करेंगे। अब बात करते हैं कुछ नेटफ्लिक्स न्यूज़ की। तो सबसे पहले नेटफ्लिक्स ने ग्रीन लाइट दे दी है और कंफर्म कर दिया है स्क्विड गेम सीजन टू को, और ये भी बताया है कि इस गेम के जो क्रिएटर हैं वो भी इसमें वापसी करेंगे और इस गेम का जो कैश प्राइस होगा वो सबकी फाड़ कर रख देगा। मतलब इस गेम का कैश प्राइस टीवी हिस्ट्री का सबसे बड़ा कैश प्राइस होगा। तो भाई देखो, स्क्विड गेम के सीजन वन ने हमें काफ़ी सरप्राइज किया था, तो सीजन टू में भी कुछ तो ऐसा होना चाहिए जिससे पब्लिक शॉक्ड रह जाए। वहीं स्वीट होम के भी सीजन टू और सीजन थ्री को कंफर्म कर दिया है, जो जल्दी शूट होना स्टार्ट हो जाएगा। अब मेरी समझ में ये नहीं आता कि भाई पहले आप सीज़न टू को अच्छी तरह बना लो, फिर सीज़न थ्री के बारे में सोचना। माना कि सीज़न वन अच्छा था, लोगों को काफ़ी पसंद आया, लेकिन अब ये भी तो कंफर्म नहीं है कि सीज़न टू अच्छा ही होगा। क्या पता आप उसमें हक दो तो सीज़न थ्री फिर तो कैंसिल ही हो जाएगा ना। The grey man के भी कुछ करेक्टर पोस्टर रिलीज किए गए हैं जिन्हें आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, और कुछ दिन पहले ही इसका एक ट्रेलर भी रिलीज हुआ है जो कि काफ़ी ऑसम था। और इस मूवी को डायरेक्ट कैप्टन अमेरिका और अवेंजर्स के डायरेक्टर रूसो ब्रदर्स कर रहे हैं। तो मूवी के बारे में कुछ भी बेकार कहना गलत ही होगा। मूवी पंद्रह जुलाई को सिलेक्टेड थिएटर में रिलीज होगी और बाद में बाईस जुलाई को नेटफ्लिक्स पर, मतलब अब नेटफ्लिक्स भी अपनी मूवी थिएटर में रिलीज किया करेगा। हाँ ये भी ठीक है भाई, पहले आप थिएटर से कमाओ और बाद में अपनी स्ट्रीमिंग ऐप से। लोगों के पास तो पैसा बहुत है। मनी हाइस्ट कोरिया की भी रिलीज डेट रिवील कर दी है, जो कि 24 जून को हिंदी, इंग्लिश और कोरियन लैंग्वेज में रिलीज होगा। इस सीजन में टोटल 12 एपिसोड होने वाले हैं। वहीं स्ट्रेंजर थिंग्स सीजन फोर के वॉल्यूम टू से कुछ फर्स्ट लुक रिलीज हुए हैं जिन्हें आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे होंगे। और kung fu पांडा का भी फोर्थ पार्ट अब नेटफ्लिक्स 14 जुलाई को रिलीज कर रहा है, जिसका टाइटल होगा kung fu panda the dragon knight. अगर आपको नहीं पता तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, जाकर ट्रेलर देखो, जो काफी बहुत ही बढ़िया औसम है यार, मतलब तुम्हें देखना चाहिए।
इस मूवी में भी हमें सेम वही पो का एडवेंचर कॉमेडी एक्शन देखने मिलेगा, जैसे हमने अब तक तीनों पार्ट्स में देखा है। तो अब बात करते हैं कुछ अदर न्यूज़ की। तो सबसे पहले तो न्यूज़ ये निकल कर आई है कि वन पंच मैन को लेकर एक मूवी बनाई जा रही है, जिसको डायरेक्ट करने का काम मिला है फास्ट एंड फ्यूरियस के डायरेक्टर जस्टिन ली को। अब जैसा हमने मांगा में वन पंच मैन को देखा है, अगर वैसा ही मूवी को रिप्रेजेंट किया गया तो मूवी काफी भसड़ मचाएगी, और अगर फास्ट एंड फ्यूरियस नाइन की तरह टट्टी बना दी तो भाई फिर तो बस गालियां ही पड़ेंगी। नाइस आउट के पार्ट टू का भी टाइटल अब रिवील कर दिया है, जो कि है glass onion a knives out mystery. इस मूवी का अभी कोई रिलीज डेट तो नहीं आई है, लेकिन हाँ सुनने में आ रहा है कि इस मूवी को इस साल के लास्ट में रिलीज किया जा सकता है। Star Wars andor के भी सीजन वन का टीजर ट्रेलर रिलीज कर दिया है, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। इस सीरीज को इकतीस अगस्त को डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर रिलीज किया जाएगा। इसमें टोटल बारह एपिसोड होंगे जो हमें वीकली देखने मिलेंगे। और अगर डोमेस्टिक बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की बात करी जाए तो top gun maverick इस साल की हाईएस्ट ग्रॉसिंग मूवी बन गई है। इस मूवी ने वर्ल्ड वाइड आठ सौ मिलियन डॉलर की कमाई कर ली है। वैसे अभी तो ये साल खत्म नहीं हुआ है, अभी तो छह महीने और बाकी हैं, जब तक कोई ना कोई और इसकी जगह ले ही लेगा, क्योंकि काफी बड़ी बड़ी मूवीज अभी रिलीज होना बाकी हैं। वैसे इसका पार्ट वन मुझे ज्यादा पसंद नहीं आया, अगर आपको नींद नहीं आ रही है तो आप इसका पार्ट वन देख सकते हैं। मैंने भी इसको लगभग तीन तीन बार में ही कंप्लीट किया था। खैर छोड़ो, आगे बढ़ते हैं। टॉय स्टोरी की solo movie Buzz the Lightyear को चौदह कंट्रीज में बैन कर दिया है। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए कि भाई इसमें भी गे सीन करते हुए दिखाया गया है, मतलब जो कंट्रीज को बिल्कुल भी पसंद नहीं आया। अब देखो भाई ये सब उनके लिए नॉर्मल है और लीगल भी है। अब बात करें इंडिया की, तो इंडिया में भी गे रिलेशन को लीगल कर दिया गया है, तो अब दिक्कत तुम्हारे अपने देश की है, इसमें कोई क्या ही कर सकता है भाई। बारबी मूवी से भी रियान गॉसलिंग का ये फर्स्ट लुक निकल कर आया है, देख लो लोंडा काफी अच्छा खासा बॉडी बिल्डर दिख रहा है। डकोटा फैनिंग भी डेंजल वॉशिंगटन की अपकमिंग मूवी द इक्वलाइजर के पार्ट थ्री में देखने मिलेंगी। तो गाइज आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब मारो यार। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जल्दी, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।